हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आज के इस ब्लॉग में बहुती रोचक जनकारी आपको देने जा रहा है और वह जनकारी है दिल्ली में सबसे पहली F.I.R के बारे में दिल्ली में जो सबसे पहली F.I.R थी वो कहां पर रेजिटर्ड हुई किसने रेजिटर्ड की किसने वो F.I.R ल रहेंगे तो आप हमारा हुसला बढ़ाते रहें सब्सक्राइब करते रहें चनल को तो आपको यह पूरी जनका इदर रहें फर्स्ट इन्फॉर्मिशन रिपोर्ट जो दिल्ली में पहली थी दरसल 1860 को इंडियन पीनल कोड लागो हुआ और 1861 को पुलिस एक्ट लागो हुआ यह दो बहुत ही महत्पूर्ण एक्ट थे क्रिमिल के वो लागो हुए 1860 और 1861 को तो 18 अक्टूबर 1861 को इंडियन पीनल कोड के तहर्ट पहली जो फाई यार थी वो सबजी मंडी सबजी मंडी जो थाना है वहां पर लिखवाई गई और यह जो रिपोर्ट लिखवाई यह मुईदिन सण ओफ महंमत ए-r खान ने मुदिन सान ओफ ए-r खान ने यह रिपोर्ट लिखी राम मनुवर्ण ने राम मन travelled जो कि उस इलागे के एसर चम्हां थे उन्होना यह रिपोर्ट लिखी और ये रिपोर्ट किस भासा में लिखी गई दरसल ओश टाइम पर उर्दू और पर्सियन दो भासाओं में F.I.R. लिखी आती थी तो ये F.I.R. भी उर्दू और पर्सियन भासा में ही लिखी गई ये मामला था चोरी से संब्दित और चोरी की जो रकम थी जो आइटम थे चोरी के उनकी जो कीमत थी वो 45 आना यानि अगर आज देखे 2 रुपे 80 पैसे के वराबर बैठती है तो 45 आने का समान चोरी हुआ था और जो समान चोरी हुआ था उसमें क्या था कुछ जो है लेडीज के कपड़े थे एक हुका था और एक कटोरा था तो ये समान चोरी हुए थे इनकी रिपोर्ट चोरी की सबजी मंडी का जो थाना है जो कस्मिरी गेट के पास है पहले दिल्ली 6 में आता था अब दिल्ली 7 मे हैं वहां पर यह रिपोर्ट लिखवाई गई पहली एफ आई यार बहुत इंट्रेस्टिंग सी यह कहानी है और 162 साल हो गए इस रिपोर्ट को लिखे हुए अठारा अक्टूबर दो हजार तेईस को 162 साल पूरो हुए पहली एफ आई यार को लिखे हुए दिल्ली में और उसी के उप्लक्स में जो है काफी जसन मनाया गया इस थाने में सबसी मंडी के और 162 जो लाइट्स है जो मंबती हैं वो सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें थैंक यू